Guys welcome to Dominant Classes. Guys आज हम बात करेंगे अ फेलो ट्रेवलर के फोर्थ पार्ट का। First part, second part, third part की वीडियो मैंने बना दी है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अगर आपने फर्स्ट, सेकंड, थर्ड पार्ट्स नहीं देखा है तो गाइज आपसे रिक्वेस्ट है कि आप उसको एक बार जरूर देखें, तभी आपको फोर्थ पार्ट समझ में आएगा। और गाइज मैंने थर्ड पार्ट में यहाँ तक पढ़ा दिया था, यहाँ तक समझा दिया था। गाइज आज हम बात करेंगे I took up, I took up my paper से, और यहाँ से हम पढ़ना शुरू करेंगे। तो आई होप आपको पहले का वीडियोस भी समझ में आया होगा और ये भी वीडियो समझ में आएगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। देखिए, इसके पहले इस वाली लाइन में यहाँ पे कहा था कि, अ, उसे जो, अ, यानी कि जो राइटर होते हैं उसे मृत्युदंड देते हैं, यानी मच्छर को मृत्युदंड दे देते हैं, ठीक है। तो वो वहाँ पे मतलब माफ कर देते हैं, इंसानियत के नाते वहाँ पे क्या कर देते हैं, माफ कर देते हैं। तो उसी को आगे फिर बताने का प्रयास किया है, देखते हैं कि आगे क्या वो कह रहे हैं। देखिए क्या कह रहे हैं, I took up my paper and he came and sat on it, ठीक है। यानी कि कह रहा है आई टुक, टुक अप का मतलब, अ, उठा लेना, ठीक है, टुक अप का मतलब उठा लेना, माई पेपर यानी कि, अ, अपने पेपर को, पेपर का मतलब न्यूज़पेपर, ठीक है, और केम का मतलब आना, ठीक है, और सैट का मतलब बैठना। तो देखिए I took up my paper and he came sat, sorry, I took up my paper and he came and sat on it, यानी कि मैंने अपना समाचार पत्र उठा लिया और वह आया तथा उस पर बैठ गया। यानी कि जो पेपर समाचार पत्र नीचे से उन्होंने रखा था उसको उठा लिया, उसी पे आके वो क्या हुआ, बैठ गया। उसके बाद फिर अच्छा कौन बैठा था, मच्छर बैठा था, ठीक है गाइस। उसके बाद देखिए वो क्या कह रहे हैं, फुलिश फेलो आई सेड, मैंने कहा मूर्ख साथी, मैंने कहा मूर्ख साथी, you have delivered yourself into my hands, hands का मतलब हाथों, ठीक है, और यहाँ पे योरसेल्फ का मतलब खुद को, और डिलीवर्ड का मतलब यहाँ पे होता है सौंप देना, ठीक है, सौंप देना या दे देना। तो यहाँ पे देखिए you have delivered yourself into my hands, यानी कि तुमने स्वयं को मेरे हाथों में सौंप दिया है, तुमने स्वयं को मेरे हाथों में सौंप दिया है। अब उसके बाद देखिए क्या हो रहा है, I have, I have but to give this respectable weekly organ of opinion a smack on both the covers and you are a corpse. यानी कि यहाँ पे देखिए I have but to give this respectable का मतलब सम्मानित, वीकली का मतलब साप्ताहिक, ऑर्गन का मतलब अंग, ओपिनियन का मतलब विचार, ठीक है।
और यहाँ पे जो कॉर्प्स है ना, कॉर्प्स का मतलब होता है लाश, लाश या फिर शव, ठीक है। तो चलिए एक बार फिर से पढ़ लेते हैं। I have but to give this respectable weekly organ of opinion a smack on both the covers, यानी कि वो कह रहे हैं कि विचारों की इस सम्मानित साप्ताहिक पत्रिका को दोनों ओर से एकदम बंद करते ही, यानी कि विचारों की इस सम्मानित साप्ताहिक पत्रिका को दोनों ओर से एकदम बंद करते ही, and you are a corpse, ठीक है, तुम एक शव बन जाओगे, यानी कि तुम एक शव बन जाओगे, यानी तुम एक लाश बन जाओगे, ठीक है। जो न्यूज़पेपर था उसके बीच में आके वो बैठ गया था और उसको अगर वो बंद कर तो वो बता रहे हैं कि वो क्या हो जाता, ठीक है, शव बन जाता, यानी कि मर जाता, ठीक है। उसके बाद फिर देखिए यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि नीटली, नीटली सैंडविच, सैंडविच का मतलब वही जो सैंडविच सब लोग खाते हैं, neatly sandwiched between an article on peace traps, peace traps एक आर्टिकल है, ठीक है, और and another on the modesty of Mister Hodge, ठीक है, यानी कि यहाँ the modesty of Mister Hodge और पीस ट्रैप ये दोनों एक लेख है, ठीक है, आर्टिकल है जो उस न्यूज़पेपर में छपे हुए थे। एक तरफ the modesty of Mister Hodge छपा हुआ था और एक तरफ पीस ट्रैप छपा हुआ था, ठीक है। इन दोनों पेपर, पेपर के बीच में मतलब वो क्या मच्छर आके बैठ गया था। तो फिर से देख लीजिए, neatly sandwiched between an article on peace trap and another on the modesty of Mister Hodge, यानी कि वो कह रहे हैं कि और पीस ट्रैप तथा the modesty of Mister Hodge दो लेखों के बीच भींच कर, यानी कि दबकर तुम साफ तौर से सैंडविच बन जाओगे, तुम साफ तौर से सैंडविच बन जाओगे। एक लेख the modesty of Mister Hodge और एक लेख जो था पीस ट्रैप्स, ठीक है, दोनों पेपर में जो पेपर होता है एक तरफ ये लिखा था और एक तरफ ये लिखा था, ठीक है। तो आगे फिर देखिए, यानी कि एक बार और बता देते हैं आपको, neatly sandwiched between an article on peace traps and another on the modesty of Mister Hodge, यानी कि कह रहे हैं पीस ट्रैप तथा the modesty of Mister Hodge दो लेखों के बीच मतलब दबकर तुम साफ तौर से सैंडविच बन जाओगे, ठीक है। But I shall not do it, परंतु मैं ऐसा नहीं करूंगा। I have reprieved you, ठीक है, रिप्रीव्ड का मतलब होता है यहाँ पे दंड विराम, ठीक है, यानी कि उसे मृत्युदंड जो दिया था उसको क्षमा कर दिया था, रिप्रीव्ड का मतलब वही होता है दंड विराम, ठीक है। I have reprieved you, ठीक है, मैंने तुम्हें दंड विराम दिया है। एंड और, ठीक है, और I will satisfy, satisfy का मतलब होता है कि विश्वास दिलाना, ठीक है। And I will satisfy you that When this large animal, this large animal का मतलब यह विशाल आदमी, ठीक है, विशाल मनुष्य, says a things he means it. अब देखिए फिर से एक बार पढ़ लीजिए, and I will satisfy you that when this large animal says a thing he means it, यानी कि मैं तुमको विश्वास दिलाता हूँ कि जब यह विशाल प्राणी, ठीक है, या विशाल मनुष्य कुछ कहता है तो उसे करता भी है, तो उसे करता भी, यानी कि वो जो कुछ कहता है उसे करता भी है। उसके बाद फिर देखिए मारेवर, मारेवर का मतलब होता है इसके अतिरिक्त, I no longer desire to kill you, ठीक है, अब तुम्हें मारने की मेरी इच्छा भी नहीं है। डिजायर का मतलब इच्छा होता है, ठीक है, I no longer desire to kill you, ठीक है, इसके अतिरिक्त अब तुम्हें मारने की मेरी इच्छा भी नहीं है। Through knowing you better, through knowing you better, तुम्हें और अच्छी तरह समझने के बाद, तुम्हें और अच्छी तरह समझने के बाद, क्या कह रहे हैं कि, अ, यहाँ पे I have come to feel, I have come to feel shall I say a sort of affection for you, यानी कि, अ, through knowing you better I have come to feel shall I say a sort of affection for you. तो यहाँ पे देखिए तुम्हें और अच्छी तरह समझने के पश्चात, यानी तुम्हें और अच्छी तरह समझने के बाद मुझे तुम्हारे प्रति अपमान महसूस होने लगा है, मुझे तुम्हारे प्रति अपमान महसूस होने लगा है। क्लियर गाइस? तो आगे फिर देखिए क्या हो रहा है। आई फैंसी, फैंसी, फैंसी का मतलब होता है मानना, फैंसी का मतलब मानना। I fancy that Saint Francis would have called you little brother, brother, ठीक है। आई फैंसी डैट, ठीक है, मैं मानता हूँ कि सेंट फ्रांसिस, सेंट फ्रांसिस एक नाम है, ठीक है, Saint Francis would have called you little brother, ठीक है। तो यानी कि यहाँ पे कह रहा है कि मैं मानता हूँ कि, या मेरा मानना है कि सेंट फ्रांसिस तुम्हें छोटा भाई कहते हैं, ठीक है, मेरा मानना है कि सेंट फ्रांसिस तुम्हें छोटा भाई कहते हैं। सेंट फ्रांसिस, सेंट, सेंट फ्रांसिस का मतलब होता है, ठीक है, सेंट फ्रांसिस का मतलब होता है यहाँ पे जो नाम दिया गया है, जिन्होंने, अ, ये ऐसे थे जिन्होंने सभी जीवों से प्रा-, प्यार करने का पाठ पढ़ाया था, ठीक है, यानी कि ये सभी जीवों से बहुत प्यार करते थे, ठीक है, और उनके बारे में अच्छे अच्छे विचार प्रस्तुत करते थे, इसीलिए यहाँ पे सेंट फ्रांसिस का नाम लिया हुआ है, ठीक है। आई, अ, आई फैंसी डैट, मैं मानता हूँ कि, ठीक है, Saint Francis would have called you little brother, ठीक है, यानी कि मैं मानता हूँ कि सेंट फ्रांसिस तुम्हें छोटा भाई कहेंगे। अच्छा, I can not go, I can not go so far as that in Christian charity and civility, ठीक है, यहाँ पे देखिए जो I can not go far as that in Christian charity and सिविलिटी। सिविलिटी का मतलब यहाँ पे जो है वो है शिष्टाचार। सिविलिटी का मतलब शिष्टाचार से है या फिर सभ्यता से है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे क्या कह रहा है कि मैं ईसाई उदारता और शिष्टता के समान इतना आगे नहीं जा सकता। यानी कि वो कह रहे हैं, कौन थे जो राइटर थे, ठीक है, वो कह रहे हैं कि I can not go so far as that in Christian charity, ठीक है, एंड सिविलिटी, यानी कि मैं ईसाई उदारता और शिष्टता के साथ, ठीक है, शिष्टता मतलब वही शिष्टाचार या सभ्यता के साथ इतना आगे नहीं जा सकता। But I recognise a more distant relationship, ठीक है, but I recognise a more distant relationship, यानी कि यहाँ पे कह रहे हैं रिकॉग्नाइज का मतलब होता है यहाँ पे आ, मापना, ठीक है, सॉरी रिकॉग्नाइज का मतलब होता है यहाँ पे मान, मानना। But I recognise a more distant relationship, यानी कि वो कह रहा है परंतु मैं इससे अधिक दूर का संबंध मानता हूँ, ठीक है, यानी कि मैं इससे अधिक दूर का संबंध मानता हूँ। अब यहाँ पे देखिए क्या कह रहे हैं, फॉर्च्यून, फॉर्च्यून का मतलब यहाँ पे होता है भाग्य, ठीक है। Fortune has made us fellow travellers on this summer night, ठीक है, fortune has made us fellow travellers on this summer night, यानी भाग्य ने गर्मियों की इस रात में हमें सहयात्री बना दिया है। यानी कि कह रहे हैं कि ग्रीष्म ऋतु ने, ठीक है, यानी कि भाग्य ने ग्रीष्म ऋतु की इस रात में हमें सहयात्री बना दिया है। अच्छा, उसके बाद फिर देखिए क्या हो रहा है, I have interested you and you have entertain me, ठीक है, मैं तुम्हें रोचक लगा हूँ, मैं तुम्हें रोचक लगा हूँ और तुमने मेरा मनोरंजन किया है, मैं तुम्हें रोचक लगा हूँ और तुमने मेरा मनोरंजन किया है। और उसके बाद फिर देखिए यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि <clears throat> the obligation, the obligation is mutual and it is founded on the fundamental fact that we are fellow mortals, ठीक है, यहाँ पे जो ये मोर्टल्स है, देखिए यहाँ पे द ऑब्लिगेशन, ऑब्लिगेशन का मतलब होता है यहाँ पे कर्तव्य, ऑब्लिगेशन का मतलब होता है कर्तव्य, म्यूचुअल का मतलब होता है परस्पर या आपस में, ठीक है, परस्पर या आपस में, and founded on the fundamental, fundamental का मतलब होता है मौलिक, फैक्ट का मतलब होता है तथ्य, ठीक है। अच्छा, that we are fellow, fellow का मतलब होता है साथी, ठीक है, और मोर्टल का मतलब होता है नश्वर, मोर्टल का मतलब होता है नश्वर। तो एक बार चलिए फिर से पढ़ लेते हैं, the obligation is mutual and it is founded on the fundamental fact that we are fellow mortal, यानी कि एहसास दोनों ओर से है और इस मौलिक तथ्य पर आधारित है कि हम दोनों नश्वर प्राणी हैं या हम दोनों, ठीक है, नश्वर साथी हैं।
एक बार फिर से बता देते हैं आपको कि एहसास यानी कि जो फीलिंग है उनकी वो दोनों ओर से है, ठीक है, और इस मौलिक तथ्य पर आधारित है कि हम दोनों नश्वर प्राणी, यानी कि जो राइटर हैं और मच्छर दोनों क्या हैं, नश्वर प्राणी हैं, ठीक है। उसके बाद फिर देखिए क्या हो रहा है, the, the miracle, the miracle, miracle का मतलब होता है चमत्कार, मिरेकल का मतलब होता है चमत्कार, ठीक है। The miracle of life is ours in common and, ठीक है, and it's mystery too, mystery का मतलब होता है यहाँ पे रहस्य, ठीक है। तो फिर से देख लीजिए, the miracle of life is ours in common and it's mystery too, यानी कि वो कह रहे हैं जीवन के, ठीक है, सुखद तथा दुखद पहलू दोनों ही समान रूप से हम दोनों में भी, ठीक है, विद्यमान है, या फिर दो, हम दोनों में एक रहस्य है, ठीक है। यानी कि वो यहाँ पे कहना चाहते हैं कि, अ, मिरेकल चमत्कार on life in ours in common, common का मतलब यहाँ पे समान और मिस्ट्री का मतलब यहाँ पे रहस्य, यानी कि हम दोनों में कह रहे हैं कि जीवन के, ठीक है, लाइफ, लाइफ का मतलब यहाँ पे जीवन, कह रहे हैं कि जीवन के सुख तथा दुख, ठीक है, दोनों ही सुख तथा दुख दोनों ही समान रूप से हम दोनों में विद्यमान है, या फिर दोनों ही मतलब क्या है, हम दोनों में एक रहस्य है, ठीक है। सुख तथा दुख दोनों का एक, हम दोनों में एक रहस्य है कि मतलब दुख होता है तो दुख के बाद सुख आता है, सुख के बाद दुख आता है, ये दोनों क्या है, रहस्य है, ठीक है, हम दोनों के जीवन में ऐसा है। उसके बाद फिर देखिए आई सपोज, ठीक है, मैं मानता हूँ या फिर मैं समझता हूँ, you don't know anything, ठीक है, you don't know anything about your journey, ठीक है, मैं समझता हूँ कि तुम्हें अपनी इस यात्रा के बारे में कुछ पता नहीं है, यानी कि जो लेखक हैं वो मच्छर से कह रहे हैं कि मैं समझता हूँ कि तुम्हें अपनी इस यात्रा के बारे में कुछ पता नहीं है। उसके बाद फिर देखिए क्या कह रहे हैं, I am not sure that, I am not sure that I know much about mine, I know much about mine, मैं स्वयं आश्वस्त नहीं हूँ, यानी कि मैं स्वयं नहीं जानता हूँ कि मैं, मैं स्वयं, मैं स्वयं नहीं जानता हूँ कि, मैं स्वयं नहीं जानता हूँ कि मैं अपनी यात्रा के बारे में अधिक जानता हूँ, ठीक है। एक बार फिर से देख लेते हैं, I am not sure that, ठीक है, मैं स्वयं आश्वस्त नहीं हूँ कि I know much about mine, कि मैं अपनी यात्रा के बारे में अधिक जानता हूँ, यानी कि यहाँ पे पहले तो मच्छर को उन्होंने कहा, फिर खुद के बारे में भी यहाँ पे कह दिया, ठीक है। उसके बाद फिर देखिए क्या कह रहे हैं वो कि we are really, we are really when you come to think of it a good deal alike, यानी कि वो यहाँ पे कह रहे हैं कि यदि इस पर विचार किया जाए तो हम बहुत अधिक एक समान हैं, ठीक है। अ गुड डील अलाइक का मतलब एक जैसा या फिर एक समान, ठीक है। अ गुड डील अलाइक का मतलब एक समान या एक जैसा। तो यहाँ पे देखिए क्या कह रहे हैं, we are really when you come to think of it a good deal alike, यानी कि यदि इस पर विचार किया जाए तो हम बहुत अधिक एक समान है, यानी कि हम एक जैसे ही हैं। उसके बाद फिर देखिए क्या कह रहे हैं, <clears throat> यहाँ पे देखिए क्या कह रहे हैं, जस्ट, ठीक है, apparitions that are and are and then are not, यानी कि just apparitions that are and then are not, यानी कि केवल एक आभास जो कभी है और कभी नहीं है। केवल हम दोनों में क्या है, एक आभास है जो कभी है और कभी नहीं है। अपरिशंस का मतलब होता है यहाँ पे आभास, ठीक है। उसके बाद फिर देखिए यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि, अ, <clears throat> coming out, coming out of the light, coming out of the light into the lighted carriage, ठीक है। यहाँ पे लाइट का मतलब प्रकाश का है, कैरियाज का मतलब यहाँ पे गाड़ी से है, ठीक है, नाइट का मतलब रात से है। और यहाँ पे देखिए coming out of the night into the lighted carriage, रात के समय प्रकाशित गाड़ी में आते हुए, रात के समय कमिंग आउट का मतलब आ-, आते हुए, ठीक है, coming out of the night into the lighted carriage, यानी रात के समय प्रकाशित गाड़ी में आते हुए। फ्लटरिंग, ठीक है, फ्लटरिंग का मतलब वही फड़फड़ाना, ठीक है, fluttering about the lamp for a while, fluttering about the lamp for a while and going out, and going out into the night again, यानी कि यहाँ पे वो कह रहे हैं कि थोड़ी देर प्रकाश के चारों ओर फड़फड़ाते हुए, fluttering about the lamp for a while, यानी कि थोड़ी देर प्रकाश के चारों ओर फड़फड़ाते हुए, and going out into the night again, ठीक है, और रात में ही बाहर चले जाते हुए, और रात में ही बाहर चले जाते हुए, परहैप्स, परहैप्स का मतलब होता है यहाँ पे शायद, ठीक है। अब उसके बाद देखिए वो क्या कह रहे हैं कि going on to night sir, going on to night sir, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क है, ठीक है, यानी कि वो कह रहे हैं कि आज रात आगे जा रहे हैं श्रीमान, going on the night sir, ठीक है, यानी कि कह रहे हैं कि आज रात आगे जा रहे हैं श्रीमान, सर का मतलब यहाँ पे श्रीमान। Said a voice at the window, ठीक है, खिड़की पर एक आवाज ने कहा, खिड़की से एक आवाज ने कहा, क्या कहा कि, अ, मतलब आज रात आगे जा रहे हैं, going on the night sir, आज रात आगे जा रहे हैं श्रीमान, ठीक है। अच्छा, it was a friendly porter, यहाँ पे पोर्टर, पोर्टर का मतलब यहाँ पे कुली या सामान उठाने वाला, ठीक है। I was, uh, sorry, it was a friendly porter.
Giving me a hint that, giving me a hint that this was my station, ठीक है, यानी कि वो कह रहा है कि वह एक सहयोग करने वाला कुली था जो मुझे संकेत दे रहा था कि यह मेरा स्टेशन है, ठीक है। वह एक सहयोग करने वाला कुली था, ठीक है, जो मुझे संकेत दे रहा था कि यह मेरा स्टेशन है। अच्छा, उसके बाद फिर देखिए, I thanked him and said, ठीक है, मैंने उसे धन्यवाद कहा, धन्यवाद दिया और कहा, मैंने उसे धन्यवाद दिया और कहा, क्या कहा, I must have been dozing, ठीक है, डोजिंग का मतलब होता है झपकी लेना, ठीक है, डोजिंग का मतलब झपकी लेना यानी आँख लग जाना। I must have been dozing, ठीक है, मैं झपकी ले रहा था, मैं झपकी ले रहा था। उसके बाद फिर देखिए, and seizing my hat and stick, ठीक है, यहाँ पे जो सीजिंग, सीजिंग का मतलब यहाँ पे जो है ये इसका मतलब होता है पकड़े रहना यानी कि होल्डिंग, ठीक है। And seizing my hat and stick I went out into the cool summer night, ठीक है, यानी कि कह रहा है और मैं अपनी टोपी, ठीक है, और मैं अपनी टोपी और छड़ी लेकर गर्मियों की ठंडी रात में बाहर आ गया, ठीक है, और मैं अपनी टोपी लेकर, टोपी और छड़ी लेकर गर्मियों की ठंडी रात में बाहर आ गया, ठीक है। As I close the door of the compartment, जैसे ही मैंने डिब्बे का दरवाजा बंद किया, कंपार्टमेंट का डिब्बा, डोर का मतलब दरवाजा और एज का मतलब जैसे, क्लोज का मतलब बंद किया, ठीक है। As I close the door of the compartment, जैसे ही मैंने डिब्बे का दरवाजा बंद किया, I saw my fellow traveller, ठीक है, I saw my fellow traveller fluttering round the lamp, मैंने अपने उस सहयात्री को लैंप के चारों ओर मंडराते हुए देखा, ठीक है, यानी कि I saw my fellow traveller, मैंने अपने सहयात्री को देखा, फ्लटरिंग राउंड द लैंप, यानी कि लैंप के चारों ओर मंडराते हुए, ठीक है, यानी कि वो लैंप के, लैंप जो था, ठीक है, उजाला, उसके चारों ओर क्या कर रहा था, घूम रहा था, ठीक है, फ्लटरिंग राउंड द लैंप, यानी कि मैंने अपने उस सहयात्री को लैंप के चारों ओर मंडराते हुए देखा। तो गाइज यहाँ पे आपका चैप्टर क्लोज होता है, खत्म होता है। तो आई होप कि आपको ये वीडियोस अच्छी लगी होगी, समझ में भी आया होगा, और, अ, फेलो ट्रेवलर के चारों पार्ट्स को आप, अ, अच्छे से एक बार फिर से वॉच कीजिए और उसको समझिए। तो गाइज <clears throat> आज के लिए बस इतना ही, और आप लोग घर में रहिए, सेफ रहिए, stay home safe home and, uh, have a nice time. <clears throat> Thank you very much.